हेलो दोस्त, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है Studycoach91 के यूट्यूब चैनल में। तो दोस्त, आज का ये वीडियो मोस्टली इम्पॉर्टेंट है दोस्त। आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप सभी लोग ये नहीं पूछोगे कि आपका लिस्ट जो है जारी हुआ या नहीं हुआ, लिस्ट में आपका नाम है या नहीं है, क्योंकि दोस्तों मैं आज आप लोगों को digishakti portal से आप सभी लोग लॉगिन करके खुद चेक कर सकते हो आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हुआ है या नहीं हुआ है कॉलेज के थ्रू, जिससे आप सभी लोग जान सकते हो कि आपको टैबलेट या स्मार्टफोन मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो भाइयों, इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देख लीजिएगा। और साथ में दोस्तों मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो भाई सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मैं आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं एक लिंक को ओपन कर लिया हूं, ठीक है, जो कि आप लोगों को ये लिंक मिलेगा कहां अभी मैं इसी वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। पहले मैं आप लोगों को लाइव दिखा दूं कैसे दिखाई दे रहा है और आप लोग कैसे चेक कर सकते हो। जैसे ही उस लिंक पर आप सभी लोग क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आप लोगों के सामने ओपन होगा। दोस्तों आप लोग उस लिंक को अगर क्रोम ब्राउजर से ओपन करें तो काफ़ी बेटर है, बाकी आप किसी से भी ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तो आप सभी लोगों को थोड़ा सा स्लाइड करके दोस्तों नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ क्लिक करें, ठीक है। दोस्तों अगर आप इसके ऊपर थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन दिया गया, अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, ठीक है। फिलहाल मैं इसको पढ़ने वाला नहीं हूं क्योंकि भाई मेरे पास टाइम उतना ज़्यादा नहीं है कि मैं आप लोगों को पढ़ के पूरा बता सकूं। मैं चाहता हूं कि आप सभी लोगों को जल्दी से जल्दी बता दूं और दोस्तों वीडियो भी लॉन्ग ना हो, ठीक है। तो जब आप लोग यहाँ क्लिक करें पर क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा, जिसमें जो है आप लोग लॉगिन करके खुद चेक कर सकते हो कि आपको टैबलेट या स्मार्टफोन मिलेगा, यानी कि आपके लिए ऑनलाइन किया गया है या नहीं आपके कॉलेज से। तो अभी मैं आप लोगों को लाइव दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो पहले नंबर पर आप लोग यहाँ पर देख लीजिए, यूनिवर्सिटी या बोर्ड या सोसाइटी या काउंसिल को सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो पहले यहाँ पर क्लिक कीजिए और अपनी यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट कीजिए, जो भी दोस्तों आपकी यूनिवर्सिटी हो, ठीक है। जैसे अगर मान लिया अगर आप पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स हैं तो आप board of technical education department Uttar Pradesh, इस पर आप सभी लोग क्लिक करना है। हाँ, मेरे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर भी यूपी पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर ऑप्शन है इनरोलमेंट नंबर का, तो यहाँ पर आप लोगों को अपना इनरोलमेंट नंबर डाल देना है, ठीक है। तो पहले मैं एक रैंडमली वैसे इनरोलमेंट नंबर डाल देता हूँ, ठीक है। डालने के बाद में आप लोगों को नीचे कैप्चा जो है यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। जो भी यहाँ पर फिगर में दिखाया जा रहा है वो सभी आपको देख करके वही चीज़ें यहाँ पर आपको फिल कर देनी है। तो मैं फिल कर देता हूँ और आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखा देता हूँ दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर फिल करने के बाद सर्च पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। सर्च पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है, ठीक है। और यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं खुद आपका नाम दिखाया जाएगा पहले ऊपर, ठीक है। जो भी आपका नाम है। उसके बाद में दोस्तों दिखाया जाएगा इंग्लिश में यही चीज़ें लिखी, यही चीज़ें हिंदी में लिखी हुई है, ठीक है। तो मैं हिंदी में आपको बता देता हूँ, आपके संस्थान ने आपको digishakti portal पर पहले ही नामांकन किया हुआ है। टैबलेट व स्मार्टफोन कार्यक्रम का वितरण निर्धारित होने पर आपको सूचित किया जाएगा। यानी कि दोस्त इनका रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी हो चुका है और जैसे ही टैबलेट या स्मार्टफोन इनके कॉलेज में जो है वितरित किया जाएगा, जब भी डेट को निर्धारित किया जाएगा तो इनको बता दिया जाएगा, ठीक है। दोस्त अगर आपको जो है मिलना रहेगा तो कुछ इस तरीके से शो करेगा, और अगर दोस्त नहीं मिलना रहेगा तो भी मैं एक बार आपको दिखा दूँ कुछ इस, इस तरीके से जो है तब शो होगा आप लोगों को, ठीक है। अगर दोस्तों आप लोगों को नहीं मिलना रहेगा, यानी कि आप लोगों का रजिस्ट्रेशन वगैरह नहीं होगा या फिर आप पास आउट स्टूडेंट्स हैं, तो दोस्तों आप सभी को कैसा शो होगा जिन भी स्टूडेंट्स को नहीं मिलने वाला रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर फिल करने के बाद डिटेल्स में कैप्चा जो है प्रॉब्लम आ गई है, तो फिर मैं कैप्चा फिर से डाल देता हूँ। फिल करने के बाद में सर्च पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो जिन भी स्टूडेंट्स का रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ होगा यहाँ पर रेड कलर में दिखाई देगा, आप digishakti portal पर नामांकित नहीं है। यदि आप सत्र 2021-22 के छात्र हैं एवं उत्तर प्रदेश के शैक्षिक संस्थान में अध्ययनरत है तो digishakti portal पर नामांकन हेतु कृपया अपने संबंधित संस्थान से संपर्क करें, ठीक है। अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं 2021-22 में फिर भी ऐसा शो कर रहा है तो आप अपने संस्थान से जो है संपर्क करें। तो दोस्तों यही आप लोगों को मुझे बताना था, जो कि काफ़ी अच्छा है। अब अब आप लोगों को लिस्ट वगैरह देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो दोस्त ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और हाँ दोस्त ये वेबसाइट का लिंक जो है हमको अमर वर्मा जी ने बताया, तो उनका बहुत बहुत धन्यवाद, जिसके द्वारा आप सभी लोगों को पता चल सका है, ठीक है। तो दोस्त इस वीडियो में को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ में जो है कमेंट कीजिएगा अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है या फिर आप में क्या शो हो रहा है, ठीक है। तो दोस्त मिलते हैं फिर हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।